नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको जिन लड़के और लड़कियों की शादी नहीं हो पा रही है तो उनके लिए शनिवार की शाम को एक Ramban upay बता रहा हूँ, जो आप किसी भी शनिवार को कर सकते हैं। और यह उपाय बच्चे की माँ भी कर सकते हैं, बच्चों के पिता भी कर सकते हैं और बच्चे भी कर सकते हैं, जिससे कि वह अपने विवाह में आ रही बाधा को दूर कर सके। तो दोस्तों, अभी इस उपाय को ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि जो उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप वह सही विधि विधान से करेंगे तो ही उसका उचित फल मिलेगा। तो दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपके पास होने चाहिए सात मिट्टी के दिए। फिर उस मिट्टी के दिए के लिए सात लेटी हुई दिया बत्ती बना लीजिए। फिर सभी में सरसों का तेल डाल दीजिए और सभी में थोड़े थोड़े काले तिल भी डाल दीजिए। दूसरा, आपको गेहूं के आटे के गुलगुले बना देना है। गुलगुले पकौड़े की तरह होती है। आपको गेहूं का आटा लेना है, फिर उसमें थोड़ी सी गुड़ मिला देना है, फिर उसे सरसों के तेल में पकौड़े की तरह बना देना है। यह गुलगुले गुलाब जामुन के आकार के होते हैं। फिर यह सात गुलगुले और यह सात सरसों के तेल के दीपक जो है वह किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे लेकर जाना है, जिस पीपल के पेड़ की पूजा की जाती हो। फिर आपको वहां पर यह सभी दिए जला देने हैं। फिर पीपल के पेड़ के नीचे बैठ करके Shani Chalisa का पाठ तीन बार पढ़ना है। फिर उसके बाद आपको पीपल के पेड़ की सात परिक्रमा करनी है। फिर परिक्रमा करने के बाद यह सात गुलगुले जो है वह काले कुत्ते को खिला देनी है। अगर काले कुत्ते मिल जाए तो अच्छी बात है, न मिले तो किसी दूसरे कुत्ते को भी खिला सकते हैं। फिर अपने घर आ जाना है। अगर आप पीपल के पेड़ के नीचे बैठकर Shani Chalisa का पाठ नहीं कर पा रहे हैं तो आप घर में आकर भी Shani Chalisa का पाठ कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह उपाय इतना कारगर उपाय है कि shanidev इससे प्रसन्न हो जाते हैं। और अगर shanidev प्रसन्न हो जाएंगे तो आपके बच्चों के शादी में जो डिले हो रहा है वह दूर हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये उपाय अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना, जिससे कि आपको हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय श्री कृष्णा।